Hello guys, this is Arti Chaudhary. सभी को बिल्कुल very good evening, Radhe Radhe, Ram Ram. एक बार जरा मुझे कमेंट करके आप लोग ये कंफर्म कीजिए कि ऑडियो वीडियो सब कुछ ऑल ओके है, ठीक है। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं कि मैं आपको लंबे समय तक इसी तरह की इंटरेक्टिव क्लासेस प्रोवाइड कराती रहूं, सो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अड्डा 24/7 की एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से जाकर आप लोग जरूर डाउनलोड करेंगे, बिकॉज जितने भी बैचेज हैं वो सारे के सारे एप्लीकेशन पर ही आते हैं। कोई नई वैकेंसी आती है, कोई करंट का नया मुद्दा है तो वो भी आपका तुरंत की तुरंत एप्लीकेशन पर आपको विजिबल हो सकता है, ठीक है बच्चा, ओके। अब आप सबके लिए एक ज़रूरी सूचना बेटा, ज़रूरी सूचना आपकी ये है कि एएलपी का आपका बैच जो है वो आपका सात नवंबर से स्टार्ट हो जाएगा। कब से बच्चा? वो आपका सात नवंबर से शुरू हो जाएगा। मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे देती हूँ, ठीक है। ये है आपका बैच जो हमारा सात नवंबर से शुरू होने जा रहा है। वाई चार सौ छियालीस, कितना बच्चा आप लोगों को डिस्काउंट के लिए कोड क्या लगाना है? वाई चार सौ छियालीस, क्योंकि आपको पता है बीस नंबर की साइंस सेपरेट आएगी आपकी सीबीटी वन में ही, तो साइंस बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी आपका। और जो आपका जनरल अवेयरनेस वाला पार्ट है वहां पर भी आपकी कुछ क्वेश्चन साइंस के आएंगे ही आएंगे। क्लियर बच्चा? वाई चार सौ छियालीस कोड लगाकर ये बैच परचेज कर लेंगे। बट लेकिन सुनो मेरी बात, एएलपी का ये आपको एक ही बैच मिलेगा, इसमें कोई टेस्ट सीरीज वगैरह आपको नहीं मिलेगी। लेकिन यदि आप ये महापैक लेते हैं, वाई चार सौ छियालीस कोड लगाकर यदि आप ये महापैक लेते हैं तो फिर आपको कोई भी टेस्ट सीरीज, कोई भी रेलवे की किसी वैकेंसी के लिए, चाहे वो आपकी टीटीई की हो या फिर आपकी पुलिस की हो, कोई भी वैकेंसी हो, वो सब कुछ इसमें अगले एक साल तक फ्री मिलेगा, रेलवे चाहे कोई भी वैकेंसी निकाले। तो मेरी मानना तो बेटा महापैक ही आप लोग परचेज करना। कल जहां हमने अपने क्वेश्चन छोड़े थे आज हम वहीं से अपने क्वेश्चन को कंटिन्यू करते हैं और देखते हैं हमारा आज का पहला क्वेश्चन आपका क्या है। पहला क्वेश्चन है बच्चा आपका क्या, देख लेते हैं एक बार जरा स्क्रीन पर आपका कि निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म आपका सुमेलित नहीं है? जेम्स वॉट ने भाप के इंजन की खोज की थी, ग्राम बेल ने टेलीफोन की खोज की थी, जे एल बेयर्ड ने आपकी टेलीविजन की खोज की थी, या जे पार्किंसन ने आपकी पेनिसिलिन की खोज की थी। आप लोग एक बार जरा जोरदार तरीके से क्लास को शेयर करेंगे, लाइक जरूर करेंगे और याद रखना कमेंट सब लोग करेंगे। बिल्कुल, कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है बताइए, इनमें से कौन सा आपका युग्म सुमेलित नहीं है? जेम्स वॉट की खोज, ऑब्वियसली भाप इंजन की खोज आपकी जेम्स वॉट ने ही की थी। ग्राम बेल ने टेलीफोन की, जे एल बेयर्ड ने आपकी टेलीविजन की खोज की थी, लेकिन आपकी पेनिसिलिन की खोज की थी किसने? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। और किससे की थी बेटा? पेनिसिलियम। किससे बच्चा आपकी? पेनिसिलियम नाम की फंजाई से, पेनिसिलियम नाम की फंजाई से आपकी इसकी इन्होंने खोज की थी, ठीक है, ओके जी। नेक्स्ट देखते हैं जरा आपका अगला क्वेश्चन क्या है, स्क्रीन पर एक बार आ जाइए भाई। अगला क्वेश्चन है, जेट इंजन का आविष्कार इनमें से किसने किया था? जेट इंजन का आविष्कार इनमें से किसने किया था बताइए। जेट इंजन का आविष्कार इनमें से किसने किया था? कॉल्स बैंज ने, फ्रैंक विटले ने, थॉमस सैबरी ने या माइकल फेराडे ने?
जेट इंजन का आविष्कार इनमें से किसने किया था? इन्वेंशन एंड साइंटिस्ट ऐसा टॉपिक है बेटा, हर एक एग्जाम में पूछा ही पूछा जाता है, इसीलिए मैंने पहले आपको ये कवर करा देती हूँ, जिससे कि ताकि जो बच्चे वीडियोस को बाद में देखते हैं उनका भी ये टॉपिक कवर हो जाए और साथ ही साथ आप इसका रिवीजन भी कर सकें। जेट इंजन का आविष्कार इनमें से किसने किया था? आपका बेटा फ्रैंक व्हीटले ने। किसने किया था ये आपका? फ्रैंक व्हीटले साहब ने जेट इंजन का आविष्कार किया था। माइक्रोफोन का आविष्कारक किसे माना जाता है? बताइए, माइक्रोफोन का आविष्कारक इनमें से किसको माना जाता है? बेटा सुबह के नौ बजे से रात के नौ बजे तक ऑफिस में हैं हम, सोच लो देख लो आप सबके लिए, है ना। तो आपसे बस हम क्या चाहते हैं, आपका साथ और आपका प्यार, है ना। चलो जी, माइक्रोफोन के आविष्कारक इनमें से किसको कहा जाता है? बिल्कुल फटाफट यार, तुम लोगों ने लाइक बहुत कम किया है क्लास को, और देखो डेली नौ बजे से बस ऐसा हो सकता है कि चार पाँच मिनट लेट क्लास हो, अदरवाइज डेली आपकी नौ बजे ही क्लास रहा करेगी। And it is a humble request to all of you कि मुझे बार बार किसी से कुछ भी कहना ना पड़े। देखो लाइक करने की, शेयर करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी तुम्हारी है, मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है अच्छे अच्छा कंटेंट देने की, सही समय पर आपको कोई भी अगर अपडेट होता है एग्जाम में वो बताने की। आप अपनी जिम्मेदारी उठाइए, मैं अपनी जिम्मेदारी उठाती हूँ, ठीक है। बिल्कुल दोनों साथ साथ बढ़ेंगे। Doctor Joel Engel, doctor Joel Engel का एंजल ने आपकी किसकी माइक्रोफोन की खोज की थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जरा आपका क्या है, स्कूटर के आविष्कारक किसे कहा जाता है, यानी स्कूटर की खोज इनमें से किसने की थी? डॉक्टर केविन ने, डामलर ने, आइंस्टीन ने या आपके फॉर्मिच ने? स्कूटर के खोज इनमें से किसने की थी बताइए, स्कूटर की खोज इनमें से किसने की थी? डॉक्टर केविन ने, डामलर ने, आइंस्टाइन ने, फॉर्मिच ने, किसने इनमें से स्कूटर की खोज की थी? फटाफट आंसर करेंगे। हाँ जी यार, पता है ये बड़ा अच्छा लग रहा है कि इस क्लास में ना सारा बच्चा पढ़ने वाला है और ऑलमोस्ट जितना बच्चा लाइव है उतना आंसर भी कर रहा है। दैट्स मीन कि यार आप लोग अपने एग्जाम के लिए सीरियस हो। देखो सिंपल सी बात है, रेलवे में वैकेंसी बेटा लगभग लगभग तीन लाख आएंगी, ये बात तय है। आप लोग देख लेना एक बार वैकेंसीज की शुरुआत हो जाने दो। एसएससी में आप लोग देख ही रहे हो लगभग डबल वैकेंसी हर फील्ड में कर रहे हैं। बाद में फॉर्म फिलिंग के बाद भी सीजीएल में आपकी वैकेंसीज बढ़ी हैं। डेफिनेटली जीडी की आपकी बढ़ चुकी आ चुकी है वैकेंसी पच्चीस हजार के करीब, लेकिन ये भी आपकी बढ़ेंगी, डोंट वरी, ये भी आपकी बढ़ेंगी। तो रेलवे सबसे बड़ा सेक्टर है। ऊपर से जितनी भी साइड वैकेंसीज है ना जो आपको पता ही नहीं है, जैसे आज ही मैंने एक नोटिफिकेशन किया था, इलाहाबाद हाई कोर्ट में लगभग चार हजार वैकेंसी निकाली है।
किसी में 2000, किसी में 4000, किसी में 5000, इन सब वैकेंसीज को बाद में 10 लाख में जोड़ा जाएगा, आप लोग देख लेना, क्योंकि मोदी जी ने ये कहा है कि 10 लाख रोजगार देंगे। अब वो जरूरी नहीं है एसएससी, रेलवे और बैंकिंग में ही हो, वो अदर फील्ड में भी तो होंगे ना, है ना, वो स्टेट लेवल पर भी होंगे। इलाहाबाद हाई कोर्ट की 10वीं और 12वीं पास की वैकेंसी निकली है। यदि आप लोग स्पेशली यूपी वाले बच्चे उस फॉर्म को जरूर भरेंगे, because official आपकी ऑफिस वर्क की जॉब है भाई, डीआरडीओ में निकली हुई है आपकी, है ना। कल मैंने एएमसी का आपका वो किया था, देखो एटॉमिक मिनरल रिसर्च सेंटर जो है वहां वैकेंसी निकली हुई है, 1600, 1700, 2000 ऐसे ही निकल रही है, है ना। तो आप लोगों को अवेयर रहना है, अलर्ट रहना है। स्पेशली मैं जितने भी सेशंस करती हूँ ना जॉब को लेके, वीडियोस में जाके सर्च किया करो कि आज आरती मैम ने क्या सेशन किया है, आज कहाँ वैकेंसी निकली है। और यार फॉर्म सारे भरो, मेरी मानो तो बेटा फॉर्म सारे भरो, एग्जाम सारे दो। एग्जाम देने से बहुत अच्छा एक्सपीरियंस मिलता है। आगे को आपके छोटे बहन भाई होंगे, उन्हें भी आप समझा सकोगे कि इस पेपर में ये चीज़ें आती हैं। बहुत अच्छा एक्सपीरियंस मिलता है। 100, 200, 400, 500 के लालच में मत पड़ो। एक महीने की सैलरी नहीं होगी तुम्हारी जितनी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ऑनलाइन फील्ड में आपका टोटल खर्चा होगा। बिल्कुल। तो स्कूटर का आविष्कार इनमें से किसने किया था आपका? डॉक्टर केविन ने किया था। किसने? डॉक्टर केविन ने किया था। ठीक है जी, अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। नाभिकीय रिएक्टर के खोजकर्ता कौन है बताइए? न्यूक्लियर रिएक्टर की खोज इनमें से किसने की थी? न्यूक्लियर रिएक्टर की खोज इनमें से किसने की थी बताइए जी? न्यूक्लियर रिएक्टर की खोज इनमें से किसने की थी? तो देखो बेटा, न्यूक्लियर रिएक्टर की खोज कौन थे आपके करने वाले? एनरिको फर्मी। एक बार यार देखो, मुझे पता है आप लोग 200 तो पहुंच ही गए हो, but it is a humble request, if possible तो आज इस सेशन को आप लोग 500 लेके जाइए, ठीक है। दूसरा ही दिन है आज हमारी क्लास का, बट I want कि आप लोग ऐसा करो, क्योंकि रेलवे में रेलवे की तैयारी सबसे पहले हमने शुरू की है, ठीक है। तो आप लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि अब सारे बच्चों में इस मैसेज को वायरल कर दो कि ssc adda 247 पर रेलवे की जितनी वैकेंसी आने वाली है उन सबकी तैयारी शुरू कर दी गई है। आप लोग बिल्कुल हमारा साथ और प्यार इसी तरह से बनाए रखिए। ओके, एनरिको फर्मी ने इनकी आपकी किसकी न्यूक्लियर रिएक्टर की खोज की थी। वायरलेस का आविष्कार किसने किया? वायरलेस का आविष्कार इनमें से किसने किया? मार्किनो, चार्ल्स कैटरिंग ने, जॉर्ज कैले ने या जेनाबे ग्राम ने? वायरलेस का आविष्कार इनमें से किसने किया था बताइए? वायरलेस का आविष्कार इनमें से किसने किया था? बहुत ही इजी क्वेश्चन है। कुछ क्वेश्चंस तो मैंने आपको कल ऑरली भी बताए थे इनमें से बहुत सारे, यदि आपको याद होंगे तो बताइए। वायरलेस का आविष्कार किसने किया था? रेलवे की रिक्रूटमेंट आने वाली है, ये समझ लो लेट से लेट नवंबर लास्ट।
आ जाएंगी बेटा आपकी वैकेंसी। वायरलेस का आविष्कार इनमें से किसने किया था बेटा आपका? मार्कोनी साहब ने किया था। किसने किया था? मार्कोनी साहब ने किया था, किया था, ठीक है। फाउंटेन पेन का आविष्कार किसने किया था बताइए। फाउंटेन, देखो बहुत ही ऐसे क्वेश्चन जो बिल्कुल बेसिक हैं और जो हर एग्जाम में बहुत बार पूछे गए हैं। रेलवे ही नहीं बेटा, कोई भी आपका एग्जाम है ना, ये क्वेश्चन जितने भी आपको स्लाइड पर इस समय दिख रहे हैं, कम से कम एक एक क्वेश्चन पांच पांच छह छह बार एग्जाम्स में पूछा जा चुका है, इसीलिए मैंने ये सारे क्वेश्चन एक साथ कलेक्ट किए हैं। फाउंटेन पेन का आविष्कार इनमें से किसने किया था? वाटरमैन ने, पार्कर ने, चेल पार्क ने या सेफर ने? फाउंटेन पेन का पेन का आविष्कार इनमें से किसने किया था? जल्दी जल्दी आंसर करेंगे और सारे बच्चे आंसर करें, सारे बच्चे आंसर करें भाई। फाउंटेन पेन का आविष्कार इनमें से किसने किया था आपका? वाटरमैन ने किया था। किसने किया था बच्चा आपका? वाटरमैन ने आपका फाउंटेन पेन का आविष्कार किया था। निम्न में से अलेक्जेंडर ग्राहम बेल द्वारा किसका आविष्कार किया गया था? निम्न में से अलेक्जेंडर ग्राहम बेल द्वारा किसका आविष्कार किया गया था? टेलीफोन का, बल्ब का, रडार का या रेल के इंजन का, या फिर रेल के इंजन का? बताइए। निम्न में से अलेक्जेंडर ग्राहम बेल द्वारा किसका आविष्कार किया गया था? बेटा ट्रेड रिलेटेड जो आपकी क्लास होंगी वो सीबीटी टू की पार्ट है। पहले सीबीटी वन पर फोकस करें हम लोग। जो पेड क्लासेस होंगी वहां आपका बैच है, एक बैच है जो सीबीटी वन और सीबीटी टू दोनों की तैयारी कराएगा, ठीक है। वो अगर आप लोग परचेज करना चाहते हैं तो वाई चार सौ छियालीस कोड लगाकर वो भी परचेज कर सकते हैं, बिकॉज कोड के बिना डिस्काउंट नहीं मिलेगा, खामखा आपके दस बारह हज़ार रुपये लग जाएंगे, इसलिए मैं आपको बता देती हूँ हमेशा। लेकिन पहला मेरा फोकस ये है कि मैं आपका पहले सीबीटी वन क्लियर कराऊंगी, फिर सीबीटी टू की तुरंत हम लोग तैयारी शुरू कर देंगे जैसे ही आपका सीबीटी वन का एग्जाम होगा। तो ग्राहम बेल ने किसकी खोज की थी आपकी? टेलीफोन की खोज की थी। ग्राहम बेल ने किसकी खोज की थी बच्चा आपकी? टेलीफोन की खोज की थी, ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सेफ्टी लैंप की खोज इनमें से किसने की थी? सेफ्टी लैंप की खोज इनमें से किसने की थी? मार्कोनी, डेवी, शोल्स या रोएंटजन? सेफ्टी लैंप के आविष्कारक कौन थे बताइए? सेफ्टी लैंप के आविष्कारक कौन थे? सेफ्टी लैंप के आविष्कारक इनमें से आपके कौन थे बताइए? तो सेफ्टी लैंप के आविष्कारक कौन थे बेटा? डेवी साहब। देखो ये सारे क्वेश्चंस की ना कोई ट्रिक नहीं है, ये वीडियो और ये क्वेश्चन कम से भी कम आपको पाँच छह बार रिपीटेडली देखने होंगे, समझने होंगे, तब जाके ये आपको याद हो जाएंगे, ठीक है। मतलब पाँच छह बार आपको रिवीजन इसका करना पड़ेगा, इससे ज्यादा की भी जरूरत नहीं है, इससे ज्यादा की भी आपको जरूरत नहीं है भाई। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार, बिजली के बल्ब का आविष्कार किसने किया था? जितना भी बच्चा इस समय क्लास में प्रेजेंट है मुझे सबका आंसर चाहिए, क्योंकि ये क्वेश्चन मैंने आपको कल बताया था कि बिजली के आविष्कार, बिजली के बल्ब का आविष्कार, रात में भी हम लोग दिन की तरह बिल्कुल उजाले में रहते हैं, प्रकाश में रहते हैं, उस आविष्कार का श्रेय एक इंसान को जाता है, यानी बल्ब का आविष्कार किसने किया था? थॉमस एल्वा एडिसन ने, जेम्स वोट ने, थॉमस मोर ने या इनमें से किसी ने नहीं? बताइए। बिजली के बल्ब का आविष्कार, देखो गए बच्चे गूगल बाबा की मदद लेने के लिए, अब गूगल बाबा से टाइप करके पूछ के आएंगे बिजली के बल्ब का आविष्कार किसने किया था, वो बोल देगा आपका थॉमस एल्वा एडिसन ने किया था। लेकिन सुनिए, जो एडिसन साहब थे ना, उन्होंने जो बल्ब बनाया था वो उनका एक हजारवां एक्सपेरिमेंट था, नौ सौ निन्यानवे बार वो आपके फेल हुए थे, ठीक है। और आप लोग क्या करते हो, एक बार जरा सी फेलियर देखी नहीं, अब मैं कभी एग्जाम ही नहीं दूंगा, अब तो मैं सरकारी नौकरी नहीं करूंगा, सारे टीचर पागल है, सारे टीचर बेवकूफ़ बनाते हैं, एक बार में सिलेक्शन हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। बेटा ये लोग अगर ऐसे सोचते हैं ना, हर साइंटिस्ट, हर वो महान व्यक्ति जिससे आप इंस्पायर होते हो, कोई भी है चाहे कोई भी, उन सब ने फेलियर देखी है अपनी लाइफ में, और छोटी मोटी नहीं, काफी बड़े लेवल पर फेलियर देखी है। सो, सोचो नौ सौ निन्यानवे बार कितनी बार स्ट्रेटजी बदली होगी, कितनी बार प्लान बदला होगा, कितनी बार चीजें चेंज की गई होंगी, रात दिन की मेहनत नौ सौ निन्यानवे बार फेल हुई। हजारवा एक्सपेरिमेंट था जब ये बल्ब बनाने में सक्सेसफुल हुए थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार, आपका अगला क्वेश्चन क्या है भाई, बैरोमीटर का आविष्कार किसने किया था? बताइए, बैरोमीटर का आविष्कार इनमें से किसने किया था आपका? एवागलिस्टा टॉरेस ने, चार्ल्स जेवियर थॉमस ने, एडवर्ड टेलर ने या फिर आपका गुस्टाव टोसुच ने। बैरोमीटर का आविष्कार इनमें से किसने किया था? फटाफट आंसर करेंगे। बैरोमीटर का आविष्कार इनमें से किसने किया था? बैरोमीटर का आविष्कार इनमें से किसने किया था बेटा आपका? एवागलिस्टा टॉरेसिस ने। किसने बेटा आपका? एवागलिस्टा टॉरेसिस ने आपका बैरोमीटर का आविष्कार किया था। देखो जितने साइंटिस्ट के नाम लिखे होते हैं ना, जरूरी नहीं है किसी ने कुछ ना कुछ इन्वेंशन ही की हो, बहुत सारे नाम आपको सिर्फ कंफ्यूज करने के लिए या फिर आपको चार ऑप्शन देने हैं इसलिए भी एग्जामिनर देता है। जो आप लोग ये सोच रहे हो मैम इसने क्या किया, इसने क्या किया, कुछ क्वेश्चंस मैंने डाले हुए हैं। दूसरा, हर किसी ने बहुत सारी अच्छी चीजें इन्वेंट नहीं की हुई हैं, लाइक उतना एक्सप्लेन करने की जरूरत है जितना आपके एग्जाम में आएगा। बिल्कुल, इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया था? इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार इनमें से किसने किया था बताइए। इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार इनमें से किसने किया था? फटाफट आंसर करेंगे। इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार इनमें से किसने किया था? एकर्ट एवं मौसली ने, ठीक है। एकर्ट एवं मौसली ने आपका क्या किया था बेटा? इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार किया था। अगला है एलईडी का आविष्कार इनमें से किसने किया था? एलईडी का आविष्कार इनमें से किसने किया था? निक होलोनियोक ने, कॉल बैंज ने, थॉमस एल्वा एडिसन ने या एडवर्ड टेलर ने? एलईडी का आविष्कार अभी बताया था मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही कि एलईडी का आविष्कार इनमें से किसने किया था।
एलईडी का आविष्कार इनमें से किसने किया था? बेटा अभी दूसरी ही क्लास है, धीरे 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 पहले आपका लेवल देखेंगे, फिर आपको थ्योरी पढ़ाएंगे, न्यूमेरिकल भी कराएंगे, डोंट वरी। एलईडी का आविष्कार किसने किया था? निक होलोन्योक ने। किसने बेटा आपका? निक होलोन्योक ने आपका क्या किया था? एलईडी का आविष्कार किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मशीन गन का आविष्कार किसने किया था? बताइए, मशीन गन का आविष्कार इनमें से किसने किया था? मशीन गन का आविष्कार इनमें से किसने किया था? मशीन गन का आविष्कार किया था आपका जॉर्डन गैटलिंग ने। किसने किया था बच्चा आपका? जॉर्डन गैटलिंग ने आपका मशीन गन का आविष्कार किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार, सेफ्टी रेजर का आविष्कार किसने किया था? सेफ्टी रेजर का आविष्कार इनमें से किसने किया था? बताइए। सेफ्टी रेजर का आविष्कार, देखो एक बहुत फेमस कंपनी है आपकी रेजर की, वही इसका आंसर है। चलो अब मैंने आपको थोड़ी सी हिंट दे दी है, अब देखते हैं आप लोग कितने बच्चे सही आंसर कर पाते हैं। रेजर की इनमें से एक बहुत फेमस आपकी एडवर्टाइजमेंट उसके आते रहते हैं, बहुत फेमस कंपनी है। बताओ फिर अब आपका सेफ्टी रेजर का आविष्कार किसने किया था? जॉर्डन गैटलिंग ने आपकी मशीन गन की खोज की थी, जो इससे पीछे वाला क्वेश्चन था। सेफ्टी रेजर, अब तो यार तुम्हें आंसर आ जाना चाहिए यार, अब तो मैंने हिंट दे दी है तुम सबको। तो सेफ्टी रेजर का आविष्कार इनमें से किसने किया था? आपका जिलेट ने किया था। किसने किया था बच्चा? ये आपका जिलेट ने सेफ्टी रेजर का आविष्कार किया था। पारद थर्मामीटर का आविष्कार किसने किया था? यानी पारे वाला जो थर्मामीटर होता है इनमें से किसने उसका आविष्कार किया था? न्यूटन ने, फ़ारेनहाइट ने, प्रेस्टले ने या मैक्सवेल ने? या मैक्सवेल ने। इसमें भी आपका हिंट मैं आपको दे देती हूँ, जैसे कि हम लोग क्या बोलते हैं, हमारी बॉडी का टेम्परेचर कितना है? 98.6 फ़ारेनहाइट है ना। यूनिट क्या लगाते हैं हम लोग टेम्परेचर को नापने की? फ़ारेनहाइट। सेल्सियस में भी होता है, लेकिन अधिकतर हम लोग जब भी कभी बुखार वगैरह मेजर करते हैं, बॉडी का टेम्परेचर मेजर करते हैं तो फ़ारेनहाइट में ही ज़्यादा करते हैं। दैट्स मीन कि जो आपके पारद यानी पारे वाला जो बेटा आपका मरकरी थर्मामीटर जो है, इसकी खोज किसने की थी? फ़ारेनहाइट ने की थी। किसने की थी बच्चा आपकी? फ़ारेनहाइट ने की थी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्न में से गलत युग्म को चिन्हित कीजिए। मैडम क्यूरी ने डायनामाइट की खोज की थी, ग्राम बेल ने टेलीफोन की खोज की थी, जे एल बेयर्ड ने टेलीविजन की खोज की थी और जेम्स वॉट ने स्टीम इंजन की खोज की थी। तो बताइए इनमें से कौन सा गलत मैच है? इनमें से कौन सा गलत मैच है?
देखो क्लास पूरी अटेंड करनी है भाई आपको, तभी कुछ फायदा होगा। देखो सिंपल सी बात है, ग्राहम बेल ने टेलीविजन की खोज की थी, सही है। जे एल बेयर्ड ने टेलीविजन की खोज की थी, ठीक है। और जेम्स वॉट ने स्टीम इंजन यानी भाप के इंजन की खोज की थी। लेकिन मैडम क्यूरी ने कहाँ आपकी डायनामाइट की खोज की? ये तो एल्बर्ट आपके नोबेल ने की थी, ठीक है। जो आपके अल्फ्रेड नोबेल थे उन्होंने आपके डायनामाइट की खोज की थी, जिसके लिए इनको नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया था। मतलब नोबेल प्राइज आपका इनकी इस खोज के लिए ही स्टार्ट किया गया था। डीजल इंजन का आविष्कार इनमें से किसने किया? डीजल इंजन का आविष्कार इनमें से किसने किया बताइए? डीजल इंजन का आविष्कार इनमें से किसने किया? नहीं, वो कोई मुझे टेंशन नहीं है <laughs> जो आप लोग कमेंट करते हो कि मैं मैम बच्चे कम है या जो भी कुछ है, वो बढ़ जाएंगे बच्चा, ठीक है। अभी आपकी नोटिफिकेशन आएगी, अभी बच्चा धीरे धीरे समझेगा कि ठीक है भाई ssc adda पर क्लासेस शुरू हो चुकी हैं, धीरे धीरे वीडियो शेयर होंगी, ठीक है, खुद प्रमोट होंगी वीडियोस, तो वो बच्चा आ जाएगा, उसकी हमें टेंशन नहीं है। बस मुझे एक ही चीज़ चाहिए कि मेरी क्लास में जितना बच्चा प्रेजेंट है वो आंसर सारे बच्चे करें। मतलब मुझे वो जील दिखनी चाहिए कि यार मैं जिन बच्चों को पढ़ा रही हूँ वो कोशिश करते हैं, वो मेहनत करते हैं, बस ये चीज़ दिखेगी तो वो चीज़ अपने आप आई ही जाएगी फिर अंदर से। डीजल इंजन का आविष्कार इनमें से किसने किया? आपका रुडोल्फ ने। किसने किया बच्चा? ये आपका रुडोल्फ ने डीजल इंजन का आविष्कार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। निम्न में से सुमेलित नहीं है। मैनोमीटर दाब के लिए है, कार्बोरेटर आपका आंतरिक दहन इंजन के लिए यूज किया जाता है, मतलब इंटरनल कंबक्शन जो होता है उसको हम कार्बोरेटर से नापते हैं। कार्डियोग्राफ हृदय तल के लिए यानी हार्ट बीट के लिए, ठीक है, और सीज्मोमीटर पृष्ठ तल की वक्रता के लिए। इनमें से कौन सा आपका सही मैच नहीं है ये आपको बताना है, कौन सा सही मैच नहीं है। Thanks to all of you, thanks to all of you भाई कि आप लोग जितना बच्चा क्लास में प्रेजेंट है उतना ही इस समय आंसर कर रहे हैं। बिल्कुल, तो देखो बेटा आपका मैनोमीटर बिल्कुल दाबांतर के लिए हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। कार्बोरेटर से हम लोग इंटरनल कंबक्शन इंजन का आ, पता लगाते हैं कि अंदर उसके कितना कंबक्शन हुआ है। कार्डियोग्राफ बिल्कुल आपका हार्ट प्लेन के लिए ही हम लोग इस्तेमाल करते हैं, लेकिन सीज्मोमीटर का इस्तेमाल हम लोग बिल्कुल भी पृष्ठ तल की वक्रता के लिए नहीं करते, ठीक है, यानी डी जो है यहाँ पर पूरी तरह से आपका गलत है। निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? एनीमोमीटर का इस्तेमाल हम लोग वायु की चाल के लिए करते हैं। अमीटर से हम लोग वैद्युत धारा का पता लगा पाते हैं। टैकियोमीटर से हम लोग दाबांतर का पता लगाते हैं और पायरोमीटर से हम लोग उच्च ताप का पता लगाते हैं। निम्न में से कौन सा सही नहीं है बताइए? निम्नलिखित में से कौन सा आपका सही नहीं है?
देखो एनीमोमीटर से हम लोग किसका बेटा आपकी वायु की गति का पता लगाते हैं, अमीटर से वैद्युत धारा का, पायरोमीटर से उच्च ताप का, ठीक है। लेकिन टोक्योमीटर जो यहाँ पर लिखा हुआ है दाबांतर बिल्कुल भी नहीं होता, इसे तो हम घूर्णन चाल का आपका पता लगा पाते हैं, ठीक है। तो दाबांतर बिल्कुल भी हम लोग टैकियोमीटर से मेजर नहीं करते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार क्या है। एक उड़ते हुए चक्के के प्रति सेकंड घूर्णन किससे मापी जाती है? कोई आपने ऐसे डिस्क है, आपने वो ऊपर ऐसे थ्रो करा, ठीक है, ऐसे फेंका, तो उसने पर सेकंड हवा में कितना चक्कर लगाया, ये हम कौन से इंस्ट्रूमेंट से मेजर करते हैं? बैरोमीटर, एनीमोमीटर, हाइग्रोमीटर या स्ट्रैबोस्कोप, या फिर स्ट्रैबोस्कोप से। Surendra, I like this class. हाँ बिल्कुल, स्पीड ऑफ व्हील, घूर्णन चाल वही है। एक उड़ते हुए चक्के के प्रति सेकंड घूर्णन किससे नापी जाती है? देखो बैरोमीटर तो भैया दाब के लिए, एनीमोमीटर वायु की चाल के लिए, हाइग्रोमीटर आपकी पानी की जो आपकी आ, क्या होती है एक तरह से डेंसिटी वगैरह के लिए। ओके, स्ट्रैबोस्कोप, एक ही ऑप्शन बचा आपका, स्ट्रैबोस्कोप से हम लोग जो आपका चक्का हवा में होता है उसने प्रति सेकंड कितने चक्कर लगाए हैं वो हम स्ट्रैबोस्कोप से नापते हैं, ठीक है जी। अगला क्वेश्चन है, साइक्लोट्रॉन किसको त्वरित करने के लिए प्रयुक्त किया जाता है? साइक्लोट्रॉन बहुत अच्छे लेवल के क्वेश्चन है, मुझे पता है जो बच्चे बाद में रिकॉर्डेड भी इस क्लास को देखेंगे ना, डेफिनेटली आप लोग कमेंट किए बिना रुक नहीं पाओगे, क्योंकि मुझे पता है कि ये क्वेश्चन कितने अच्छे हैं। साइक्लोट्रॉन किसको त्वरित करने के लिए प्रयुक्त किया जाता है बताइए? या कोई आपका इनमें से एक ऐसा कंपोनेंट है जो आपका क्या है त्वरित कंडीशन में है, वो कितना त्वरित है ये हम साइक्लोट्रॉन से नापते हैं। न्यूट्रॉन, प्रोटॉन, परमाणु या आयन, बताइए साइक्लोट्रॉन किसको त्वरित करने के लिए प्रयुक्त किए जाते हैं? तो साइक्लोट्रॉन से हम लोग किसको नापते हैं आपका परमाणु को। किसको बच्चा? साइक्लोट्रॉन से हम लोग किसको नापते हैं आपका परमाणु को नाप, परमाणु के जो आपके त्वरण होता है उसको नापते हैं। वेट स्टोन ब्रिज से क्या मापा जाता है? वेट स्टोन ब्रिज से क्या मापा जाता है? वैद्युत धारा, विभवांतर, प्रतिरोध या विभव। वेट स्टोन ब्रिज से क्या मापा जाता है? वैद्युत धारा, विभवांतर, प्रतिरोध या विभव। मैम क्लास कब स्टार्ट होती है आपकी बेटा? नौ बजे। बताइए भाई फटाफट। तो व्हीट स्टोन ब्रिज से हम लोग क्या नापते हैं? वैद्युत धारा एमीटर से, विभवांतर आपका वोल्टमीटर से, प्रतिरोध आपका बताओ फटाफट। प्रतिरोध आप लोग सोच समझ के, बिल्कुल व्हीट स्टोन ब्रिज से हम लोग क्या नापते हैं बेटा? आपका प्रतिरोध नापा जाता है, रेजिस्टेंस नापा जाता है। बिल्कुल सी जिनका भी आंसर आया है बिल्कुल सही आया है, और बहुत सारे बच्चों ने आंसर सही दिया भी है। That's mean कि आप लोग रेलवे वाले बच्चे हो। झूठ का पता लगाने वाला यंत्र इनमें से कौन सा है?
एक ऐसी मशीन होती है, यदि आप झूठ बोलोगे तो आप पकड़े जाओगे, है ना। कुछ नहीं मम्मी, बस यहीं गया था, थोड़ा सा ऐसे ही बस नोट्स लेने के लिए गया था। अरे राकेश के पास बड़े अच्छे नोट्स हैं, उसने किताब में से बनाए थे और पता लगा था नुक्कड़ पे आप लोग चार लोगों के बीच में बैठ के अपना दस मिनट पंद्रह मिनट गप्पे लड़ा के आए हो। तो एक ऐसी मशीन होती है जिससे झूठ का पता लगाया जा सकता है कि आप झूठ बोल रहे हो या सच बोल रहे हो, वो मशीन बता देगी। पायरोमीटर से तो बेटा हम लोग टेम्परेचर का, जो आपका हाई टेम्परेचर मेजर करते हैं वो पायरोमीटर से ही करते हैं। सीस्मोग्राफ से हम लोग क्या करते हैं बच्चा, आपका अर्थक्वेक का पता लगाते हैं। बिल्कुल। पॉलीग्राफ जो है, ये पॉलीग्राफ वो मशीन होती है जिससे हम ये पता लगा सकते हैं कि आप झूठ बोल रहे हो या सच। झूठ बोले कौआ काटे, काले कौए से मत डरियो, है ना। तो कौए की जरूरत नहीं है, हमारे पास में ऐसी मशीन है जिससे हम पता लगा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आपका थोड़ा सा लंबा क्वेश्चन दिख रहा है बट लेकिन इजी है। इसमें से आपको बताना है कि कौन सा सही मैच नहीं है। ओडोमीटर से हम लोग वाहन के पहियों के द्वारा तय की गई दूरी नापते हैं। ओडोमीटर से वैद्युत चुंबकीय तरंगों की आवृत्ति नापते हैं, या फिर ऑडियोमीटर से ध्वनि तीव्रता मापक यंत्र है। एमीटर से वैद्युत शक्ति हम लोग नापते हैं। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, सिर्फ देखने में तुम्हें ये बड़ा लग रहा है, बाकी क्वेश्चन आपका बहुत ईजी है। क्योंकि देखो ओडोमीटर आपने देखा होगा, एक स्पीडोमीटर होता है, एक ओडोमीटर होता है। गाड़ी या फिर आपकी बाइक के सामने आप लोग अगर देखेंगे जहां वो दो तीन गोले गोले बने होते हैं, उनमें से एक ओडोमीटर होता है जो पहियों ने कितनी दूरी चली है उसको नापता है। ओडोमीटर बिल्कुल बेटा आपका क्या होता है, ये वैद्युत चुंबकीय तरंगों की आवृत्ति मापने का एक यंत्र है। ऑडियोमीटर आपको पता ही है कि भैया ध्वनि की तीव्रता मापने के लिए है, लेकिन अमीटर से हम वैद्युत शक्ति नहीं बल्कि वैद्युत धारा को, बल्कि वैद्युत धारा को हम लोग मेजर करते हैं। ठीक है, हम लोग वैद्युत धारा को मेजर करते हैं। क्लियर बच्चा? ओके। अब लास्ट में आप लोग देखेंगे कैसे बैच में एनरोलमेंट कराना है। सिंपल सा प्रोसीजर है, आप लोगों को अड्डा 24/7 कहाँ बच्चा, हमारी वेबसाइट विजिट करनी है, अड्डा 24/7 एप्लीकेशन है तो और भी अच्छी बात है, क्योंकि एप्लीकेशन पर 15-20 रुपए कम मिलता है आपको हर एक बैच। ऑल कोर्स में जाकर रेलवे आप लोग सेलेक्ट करेंगे। ये रेलवे एएलपी के दो बैचेस हैं सेपरेट, सीबीटी वन और सीबीटी टू का एक कंबाइंड बैच भी आपका आ चुका है। वाई चार सौ छियालीस कोड लगाकर ये आप परचेज कर सकते हैं। लेकिन मैं तो बेटा आपको रेलवे का महापैक लेने के लिए ही सजेस्ट करूंगी, क्योंकि आप लोगों को ये परचेज करने के बाद कोई और बैच नहीं खरीदना पड़ेगा, ना सीबीटी वन का ना सीबीटी टू का। वाई चार सौ छियालीस कोड लगाकर मात्र नौ सौ रुपये में, बल्कि आपका एप्लीकेशन से तो आठ सौ कुछ में ही बढ़ जाएगा। अगले बारह महीने के लिए टेस्ट सीरीज, ई बुक्स, सारी की सारी चीजें रेलवे की आपको सब कुछ फ्री में मिलेगा। बस एक बार नौ सौ रुपए के लिए, नौ सौ रुपए एक बार लगाओ और एक साल तक टेंशन फ्री हो जाओ। ठीक है, देखो बारह सौ अड़सठ बेटा ये सारी टेस्ट सीरीज आपको फ्री में मिलेंगी, जितनी भी आपको दिख रही है। देखो नीचे तक कितनी सारी हैं, दो सौ इक्यानवे ये सारी की सारी ई बुक्स हैं जो आपको फ्री में मिलेंगी। क्लियर? लेकिन एएलपी वाले बच्चों के लिए हमारी एक बुक है जो काफी अच्छी है और जिसे काफी बच्चे पसंद कर रहे हैं।
ठीक है बच्चा, ये आपकी एक किताब है अभी हमारे पास में गाइड बुक के नाम से, जिसमें 4500 से ज़्यादा क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में आ चुके हैं। तो इसके लिए आपका कोड रहेगा किताब के लिए वाई चार सौ छियालीस, पीछे आप लोग एस लगाएंगे, एस नहीं लगाओगे तो डिस्काउंट नहीं मिलेगा। तीन सौ बहत्तर रुपये में ये किताब तुम्हारे घर पर पहुंचा दी जाएगी। ठीक है, क्लियर बच्चा? ओके, तो महापैक आप लोग परचेज कर लीजिए, सात तारीख से उसमें आपकी क्लासेस लाइव शुरू हो जाएंगी। ठीक है, और कोई डाउट है तो आप लोग पूछ सकते हैं, कोई भी डाउट है बच्चा तो आप बिल्कुल पूछ सकते हैं। मैं देख रही थी एक बच्चा कुछ कमेंट अभी कर रहा था। नहीं, टेस्ट सीरीज नहीं लेने की जरूरत पड़ेगी यदि आप लोग महापैक ले लोगे तो। तो चाहे तो आप लोग सेपरेट बैच ले लीजिए, लेकिन मैं तो आपकी जगह होती तो बेटा रेलवे का महापैक ही लेती। ठीक है, रेलवे का महापैक ही मैं आपका लेती। क्लियर? ओके। जो इलाहाबाद हाई कोर्ट में वैकेंसी निकली है ना बेटा, उसका भी हमारा बैच आ चुका है। ऑल कोर्स में जाकर, एसएससी में जाकर, ये है इलाहाबाद हाई कोर्ट, जो आप लोग इलाहाबाद हाई कोर्ट वाला पूछ रहे थे, पंद्रह नवंबर से क्लासेस शुरू हो जाएंगी। इसमें बेटा आपका कोड वही रहेगा वाई चार सौ छियालीस। ठीक है जी, क्या रहेगा बच्चा आपका? वाई चार सौ छियालीस ही आपका कोड रहेगा। किसी भी बैच के लिए कोड वाई चार सौ छियालीस है, और टेस्ट सीरीज और बुक्स के लिए कोड क्या है? वाई चार सौ छियालीस एस। ये आपका टेस्ट सीरीज और बुक्स के लिए। तो मैं उम्मीद करती हूँ छोटी सी क्लास आपको अच्छी लगी होगी। अभी नेक्स्ट क्लास आपकी पवन सर की होगी, तो सारे बच्चे पवन सर की क्लास में जाएंगे। ओके बच्चा, अब आपसे सुबह मिलते हैं। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।